डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है 26 नवंबर 2021 फ्राइडे के दैनिक राशिफल के बारे में। यह एक सामान्य ज्योतिषीय विश्लेषण होता है आपकी गाइडेंस के लिए, आपकी सुविधा के लिए। यह राशिफल एक दिन पहले दिया जाता है। हमेशा की तरह क्या उपाय करना है आपको शुक्रवार को यानी कि 26 नवंबर को, वह आपको वीडियो के अंत में मिल जाएगा। तो शुरुआत करते हैं 26 नवंबर 2021 शुक्रवार के दैनिक राशिफल का मेष राशि के साथ। मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन अच्छा दिख रहा है। क्यों? क्योंकि कौन आपका हित सोचता है, कौन आपका अहित सोचता है, इसके बारे में एक क्लैरिटी आज आ सकती है। कोई ऐसा इंसान जो आपके सामने तो आपकी तारीफ़ें करता है, आपके आपका शुभ चिंतक बनने की कोशिश करता है, लेकिन आपके पीठ पीछे आपके ऊपर वार करने के लिए हमेशा तैयार रहता है, शायद उसके बारे में एक हिंट मिल जाए। अपने सेंसेस खुले रखिएगा। साथ ही एक चीज़ कहूँगा कि अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलिए। आपके अंदर काफ़ी प्रतिभा है। मेष राशि के जातक बहुत एनर्जेटिक होते हैं, लेकिन यह लग रहा है पिछले कुछ दिनों से अपनी कंफर्ट जोन में ही है। थोड़ा उससे बाहर निकलिए, आप बहुत कुछ अचीव कर सकते हैं। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है। कम्युनिकेशन बहुत क्लियर रहेगी। किसी के साथ कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी पिछले कुछ दिनों में, बहुत हद तक दूर हो जाएगी। कोई ऐसा काम करते हैं जहाँ पे कम्युनिकेशन का बहुत इन्वॉल्वमेंट होता है, तो आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है। जो लोग बिजनेस करते हैं थोड़ा सचेत करना चाहूँगा, क्योंकि कोई आपके बिजनेस की गुडविल को, बिजनेस के मान सम्मान को ठेस पहुंचाने की कोशिश कर सकता है, जानबूझकर आपके बिजनेस को हानि पहुंचाने की कोशिश कर सकता है, तो थोड़ा सचेत रहें। लव एंड रिलेशनशिप पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं, ये कहूँगा स्पेशली जो लोग लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप में आ चुके हैं, 2-3 साल हो चुके हैं, थोड़ा एडवेंचर लाने की कोशिश कीजिए आज, तो रिलेशनशिप और स्टेबिलिटी की तरफ अग्रसर होगा। जो लोग शादीशुदा हैं उनके लिए आज का दिन ठीक ठाक है। आप काफ़ी भावुक रहेंगे, ओवर सेंसिटिव रहेंगे।
अपनी पार्टनर की बातों को सुनेंगे, समझेंगे, समझने की पूरी कोशिश करेंगे, लेकिन भावुकता का एक पर्दा चढ़ा चढ़ गया होगा आपके ऊपर, जिसके कारण बहुत ज़्यादा उनकी बातों को समझ नहीं पाएंगे। ओवर सेंसिटिव बहुत रहेंगे, छोटी सी बात भी आप पर या आपको अफेक्ट कर सकती है। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। जो सोचेंगे उसको अचीव कर पाएंगे, मेंटल क्लैरिटी रहेगी, बहुत अच्छा दिन है स्टूडेंट्स के लिए आज। हेल्थ के हिसाब से भी ठीक ठाक दिन दिख रहा है। बीपी की प्रॉब्लम जिनको है, हाई बीपी की, उनको थोड़ी सी दिक्कत रह सकती है, वरना अगर कोई प्रॉब्लम आ रही थी हेल्थ से रिलेटेड तो उससे रिकवर कर जाएंगे। लकी नंबर है टू, लकी कलर है ब्लू, भाग्य प्रतिशत है 78%। अब चलते हैं taurus यानी कि वृषभ राशि की तरफ। आज का दिन अच्छा दिख रहा है। दिन के पहले हाफ में ही कोई बहुत अच्छी न्यूज़ आपकी तरफ आ सकती है जो आपको बहुत प्रसन्न कर देगी। ये व्यक्तिगत ज़िंदगी में भी हो सकता है, प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड भी न्यूज़ हो सकती है। लेकिन जैसे जैसे दिन बढ़ेगा आपका थोड़ा वाद विवाद हो सकता है अपने दोस्तों के साथ, किसी दोस्त के साथ कुछ कहा सुनी हो सकती है। साथ ही में व्यक्तिगत ज़िंदगी में और प्रोफेशनल ज़िंदगी में जो आपके नज़दीकी लोग हैं वो आपको अपने दुश्मन के जैसे आज प्रतीत हो सकते हैं। एक टेम्प्ररी फेज़ होगा, ज़्यादा सीरियस इसको मत ले। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन बहुत अच्छा है। टीम वर्क का दिन है। कोई ऐसा काम करते हैं जहाँ पे एज अ टीम काम करना पड़ता है तो बहुत अच्छा दिन जाएगा, सबका सपोर्ट मिलेगा, अच्छा दिन है आज का। जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है, भाग्य साथ देगा। स्पेशली ऐसा बिजनेस करते हैं जहाँ पे पार्टनरशिप इन्वॉल्व है तो एज अ लीडर उभरने का दिन है, एज अ लीडर उभर सकते हैं आप, बहुत अच्छा दिन है आज का। लव एंड रिलेशनशिप पे चलते हैं। थोड़ा अजीब सा दिन रहेगा जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनके लिए। कुछ समझ नहीं आएगा कि रिलेशनशिप कहाँ जा रहा है, एक थोड़े ब्लैंक से हो जाएंगे अपने रिलेशनशिप को लेकर। कंफ्यूजन भी नहीं कहूँगा मैं, समझ ही नहीं आएगा कि क्या स्टेटस है आपके रिलेशनशिप का। जो लोग शादीशुदा हैं उनके लिए आज का दिन ठीक ठाक है। थोड़े फ्लेक्सिबल बनिए, थोड़े एडजस्टिंग बनिए तो पूरा दिन अच्छा जाएगा। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है, बैलेंस्ड रहेंगे, दृढ़ रहेंगे, संकल्पित रहेंगे, अपनी पढ़ाई को भी और अपनी हॉबीज़ को भी बहुत अच्छी तरह से बैलेंस करके आगे चलेंगे। अच्छा दिन दिख रहा है स्टूडेंट्स के लिए। यात्रा के थोड़े बहुत योग बन सकते हैं जो स्टडी में थोड़ा रुकावट ला सकते हैं।
हेल्थ के हिसाब से लोअर बैक में दर्द अचानक से उठ सकता है। लकी नंबर है छः, लकी कलर है पिंक, भाग्य प्रतिशत है 72%। अब चलते हैं Gemini यानी कि मिथुन राशि की तरफ। आपसे ये कहूँगा कि रिसेंटली कुछ चीज़ें ऐसी हुई थी जो थोड़ी बुरी थी, लेकिन आपको यह समझना पड़ेगा कि हर चीज़ आपके कंट्रोल में नहीं है। बहुत कुछ भाग्य के कंट्रोल में होता है, विधाता ने बहुत कुछ पहले से लिखा हुआ होता है। तो यही सोच रखकर उन चीज़ों को एक्सेप्ट कीजिए और आगे बढ़िए। थोड़ा साहस लाइए अपने अंदर, डर को दूर कीजिए। किसी चीज़ का डर है जो आपके व्यक्तिगत जीवन और प्रोफेशनल जीवन दोनों को ही अफेक्ट कर रहा है, उस डर को दूर करने की कोशिश कीजिए। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, करियर में आगे बढ़ने के लिए बहुत इंटेंसिटी रहेगी आज आपके अंदर, तीव्रता रहेगी, लेकिन आपको यह देखना है कि कहीं वो तीव्रता लोगों की आंखों में थोड़ी चुभ ना जाए, जो आपके साथ काम करते हैं उनको वो बुरी ना लग जाए। स्पेशली अगर आपने कोई कंपनी रिसेंटली ज्वाइन करी है तो थोड़ा संयम रखें तो अच्छा रहेगा। <clears throat> जो लोग बिजनेस करते हैं, देखिए कि क्या वह चीज़ है जो बिजनेस को आगे बढ़ने से रोक रही है। कोई ऐसी चीज़ है और आपको पता भी है, शायद कोई इंसान भी हो सकता है जो बहुत प्रिय हो, कोई एम्प्लॉय आपका हो सकता है जो बहुत प्रिय हो आपको, लेकिन परफॉर्मेंस उसका अच्छा नहीं है। थोड़ा हार्ड डिसीजन शायद आज लेना पड़ सके या पड़ सकता है कि शायद उसको निलंबित करने का समय आ गया है। हार्ड डिसीजन लेने का समय है आज। लव एंड रिलेशनशिप पे चलते हैं। कुछ ज़्यादा ही एक्साइटेड रहेंगे आप, बहुत कुछ नया करना चाहेंगे, इसके कारण आपकी एनर्जी मैच नहीं करेगी अपने पार्टनर से, जिसके कारण काफ़ी वाद विवाद हो सकता है। जो लोग शादीशुदा हैं, जो भी आज बोलें बहुत सोच समझ के बोलें, क्योंकि कोई ऐसी बात आपने बोल दी जो आपके पार्टनर को, लाइफ पार्टनर को अगर चुभ गई तो पूरा दिन बस आर्ग्यूमेंट्स में ही जाएंगे, तो थोड़ा संभल के रहें। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है, पूर्णता का भाव आता हुआ दिख रहा है। कुछ चीज़ों की कमी रह रही थी पिछले कुछ दिनों में, वो दूर हो जाएगी। बहुत अच्छा दिन दिख रहा है स्टूडेंट्स के लिए। हेल्थ के हिसाब से वाटर रिटेंशन की प्रॉब्लम तंग करेगी, कफ रोग काफ़ी तंग करेंगे। लकी नंबर है थ्री, लकी कलर है रेड, भाग्य प्रतिशत है 72%। अब चलते हैं कैंसर यानी कि कर्क राशि की तरफ। आज एक तो यात्रा के योग बन रहे हैं आपके, अचानक से यात्रा करनी पड़ सकती है। साथ ही में अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाने के लिए बहुत तत्पर रहेंगे, बहुत सोचेंगे, प्लानिंग करेंगे। किसी चीज़ का अंत होते हुए दिख रहा है और एक नया फेज़ आपकी ज़िंदगी का आज शुरू हो सकता है, उस हिसाब से थोड़ा पॉजिटिव दिन दिख रहा है।
करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं मेंटल क्लैरिटी रहेगी, सोचने समझने की क्षमता बहुत अच्छी रहेगी, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस आज दे सकते हैं अपने कार्य क्षेत्र में। जो लोग कोई ऐसी जॉब करते हैं जहाँ पे एनालिसिस का बहुत प्रयोग होता है, उनके लिए आज का दिन बहुत अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। बिजनेस पे चलते हैं, अपने बिजनेस के कॉन्टैक्ट्स बढ़ाने का दिन है आज। कोई बहुत अच्छा कॉन्टैक्ट आज आपका बन सकता है जो बिजनेस को लॉन्ग टर्म में फ़ायदा दे। भाग्य भी आज आपका काफ़ी साथ देगा। लव एंड रिलेशनशिप पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं ठीक ठाक दिन है उनका। जो लोग रिलेशनशिप में आना चाहते हैं उनसे ये कहूँगा थोड़ा साहस दिखाएं। साहस की कमी के कारण रिलेशनशिप स्टार्ट होते होते रुक जाता है। जो लोग शादीशुदा हैं उनसे कहूँगा ज़्यादा क्रिटिकल या फिर कहिए ज़्यादा लॉजिकल मत होइए अपने पार्टनर को लेकर, उनकी छोटी छोटी कमियां मत निकालिएगा आज, वरना बहुत भारी पड़ेगा। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा दिख रहा है क्योंकि कॉन्फिडेंस बहुत हाई रहेगा। शायद पिछले कुछ दिनों से कॉन्फिडेंस की कमी रह रही थी, आज कॉन्फिडेंस आपका वापस आता हुआ दिख रहा है। हेल्थ के हिसाब से एसिडिटी की प्रॉब्लम तंग कर सकती है। ज़्यादा तीखा ज़्यादा ऑयली खाना आज मत खाइएगा वरना प्रॉब्लम होगी। लकी नंबर है चार, लकी नंबर है, लकी कलर है वाइट और भाग्य प्रतिशत है 76%। चलते हैं लियो यानी कि सिंह राशि की तरफ। आज का दिन बहुत अच्छा है आपके लिए, प्राप्ति का दिन है। कुछ ना कुछ अच्छा प्राप्त ज़रूर होगा, कोई अच्छी न्यूज़ हो सकती है, धन हो सकता है, कुछ ना कुछ प्राप्त आपको अच्छा ज़रूर होगा। आज पॉजिटिव दिन दिख रहा है आज का। साथ ही में अपनी लाइफ में अपने प्रयास से कुछ ना कुछ पॉजिटिव चेंज लाते हुए दिख रहे हैं। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है। पिछले कुछ दिनों में किसी चीज़ को लेकर बहुत प्रयास किए थे, एफर्ट्स डाले थे, उससे रिलेटेड पॉजिटिव न्यूज़ मिल सकती है। फैशन इंडस्ट्री से जुड़ा, गारमेंट इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं, अच्छा दिन जाएगा। जो लोग बिजनेस करते हैं आज भाग्य पूरी तरह से साथ देने वाला है। नई पार्टनरशिप स्टार्ट करने के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है। जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए भी फैशन इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ काम करते हैं, कॉस्मेटिक्स से जुड़ा कुछ काम करते हैं, परफ्यूम्स से जुड़ा कुछ काम करते हैं स्पेसिफिकली, <clears throat> तो आपका दिन बहुत अच्छा जाने वाला है। <clears throat> लव एंड रिलेशनशिप पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं आज एक बार या एक से ज़्यादा बार मन में ये ख्याल आ सकता है कि काश इस रिलेशनशिप के बंधन से मैं निकल जाऊं। थोड़ा सा अनकंफर्टेबल रहेंगे। जो लोग शादीशुदा हैं <clears throat> उनके लिए आज का दिन अच्छा जाएगा। स्पिरिचुअल कनेक्ट हो पाएगा अपने पार्टनर के साथ, मेंटल कनेक्शन अच्छा रहेगा।
जिन लोगों की शादीशुदा ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स आ रही थी उनको कोई ना कोई गाइडेंस ज़रूर मिलेगी। स्टूडेंट से ये कहूँगा कि अपने आप को नेगेटिव कर लिया है आपने, ज़्यादा सोचकर हो सकता है, ज़्यादा नेगेटिव सोचकर हो सकता है, इस नेगेटिविटी को अपने से दूर भगाइए। मेडिटेशन का सहारा लीजिए, कोई एक्स्ट्रा करिकुलर करिकुलर एक्टिविटीज़ कर सकते हैं, उसमें थोड़ा ध्यान बढ़ सकता है। थोड़ी पॉजिटिविटी लाने की कोशिश कीजिए। फिजिकल एक्टिविटीज़ थोड़ी अपनी बढ़ाइए। हेल्थ के हिसाब से कमर के आसपास के एरिया में, लोअर बैक में अचानक से दर्द हो सकता है। लकी नंबर है सेवन, लकी कलर है ब्लू, भाग्य प्रतिशत है 79%। चलते हैं वर्गो यानी कि कन्या राशि की तरफ। आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है आपके लिए क्योंकि भाग्य साथ देगा, साथ ही में काफ़ी स्पिरिचुअल भी फील करेंगे। भगवान के प्रति या जिसको भी आप मानते हैं उसके प्रति विश्वास बढ़ेगा। साथ ही में आज का दिन है सेल्फ एनालिसिस का। थोड़ा टाइम निकालिएगा, 10 मिनट 15 मिनट, और देखिएगा कि करंटली लाइफ कहाँ जा रही है, क्या अच्छा करना है, क्या बुरा हुआ, उसको कैसे ठीक करना है। थोड़ा एनालिसिस करेंगे तो अच्छा रहेगा। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं उनसे ये कहूँगा थोड़ा एडजस्टिंग रहिएगा, जहाँ पे भी काम करते हैं थोड़ा फ्लेक्सिबल रहिएगा। अगर कोई ऐसा काम मिलता है जो भले ही आपके प्रोफाइल से थोड़ा अलग हो, उसको आपने एकदम अगर मना कर दिया तो कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट आपके करियर पर पड़ सकता है। जो लोग बिजनेस करते हैं आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है, मेंटल क्लैरिटी रहेगी। गारमेंट इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ काम करते हैं, फैशन इंडस्ट्री से जुड़ा कोई बिजनेस है तो आज का दिन बहुत अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। लव एंड रिलेशनशिप पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनके लिए आज का दिन अच्छा है। जो लोग रिलेशनशिप में आना चाहते हैं, आज एक अलग सा आकर्षण रहेगा आपके अंदर जो आपके प्रोस्पेक्टिव पार्टनर को आपकी तरफ आकर्षित कर सकता है। आज के दिन का फ़ायदा उठाइएगा। शादीशुदा लोग थोड़ा सेल्फ सेंटर्ड रहेंगे, अपने लाइफ पार्टनर के प्रति ज़्यादा रुचि नहीं रहेगी, ना ना ही उनमें ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाएंगे, जिसके कारण शायद थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है, ज़्यादा कुछ सीरियस नहीं होगा। स्टूडेंट्स के अंदर एनर्जी आज बहुत ज़्यादा रहेगी। इस एनर्जी को अगर ढंग से यूटिलाइज़ किया तो अच्छा रहेगा, लेकिन स्टूडेंट्स यूजुअली टीनेजर्स होते हैं, यंग बच्चे होते हैं, कई बार उस एनर्जी को गलत जगह पे भी लगा देते हैं। हेल्थ के हिसाब से बीपी की प्रॉब्लम तंग कर सकती है। लकी नंबर है थ्री, लकी कलर है पर्पल, भाग्य प्रतिशत है 71%। चलते हैं लिब्रा यानी कि तुला राशि की तरफ।
आज आपसे ये कहूँगा कि थोड़ा अपने व्यक्तित्व में, नेचर में ह्यूमर रखिएगा, मजाकियापन रखिएगा, उससे कोई सीरियस सिचुएशन से भी हंस के निकल जाएंगे। थोड़ा डिप्लोमेटिक रहेंगे तो अच्छा रहेगा। साथ में अपनी इंडिविजुअलिटी दिखाने का मौका आज मिल सकता है आपको, व्यक्तिगत ज़िंदगी में, प्रोफेशनल लाइफ में, दोनों में। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, थोड़ी विश्वास की कमी हो गई है आपकी भी दूसरों के प्रति और आपके प्रति भी दूसरों की, जो भी आपके साथ काम करते हैं। इस चीज़ को थोड़ा जल्दी सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, वरना आगे चल के प्रॉब्लम क्रिएट होगी। जो लोग बिजनेस करते हैं, स्पेशली जिनका बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा और बहुत समय से ढूंढ रहे थे कि एक मौका भाग्य दे दे, तो आज वह दिन है। एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपकी तरफ आ सकती है जो आपके बिजनेस को, जो कि अच्छा नहीं चल रहा, एक नई स्टार्ट दे सकती है। लव एंड रिलेशनशिप पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनसे ये कहूँगा, स्पेशली जिनका रिलेशनशिप काफ़ी समय चल चुका है, डेढ़ साल दो साल हो चुके हैं, जो फ्रेशनेस रिलेशनशिप के स्टार्ट में थी उसको दोबारा अपने रिलेशनशिप में लाने का थोड़ा प्रयास करेंगे। पहले जैसी बातें ऑफ कोर्स नहीं रह पाती, लेकिन थोड़ा सा प्रयास करेंगे कि क्या-क्या वादे किए थे, उनमें से कितने अभी निभा रहे हैं, इस बात पर थोड़ा नज़र डालिएगा। नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए आज का दिन अच्छा है। मैरिड लाइफ की तरफ चलते हैं। थोड़ा कम्युनिकेशन बढ़ाने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। मिसकम्युनिकेशन हो रहा है पिछले कुछ दिनों से, उसको दूर करने की कोशिश कीजिए। साथ ही में अगर अपने पार्टनर की कोई बात चुभ रही है पिछले कुछ दिनों से, तो साहस करके उनको बोल दीजिए। आज का दिन उस चीज़ के लिए उपयुक्त है, बहुत हद तक वो समझ पाएंगे। स्टूडेंट से ये कहूँगा कि आज का दिन अच्छा है, भाग्य साथ देगा। थोड़ा मेडिटेशन का सहारा सुबह सुबह ही ले लीजिए तो पूरा दिन पॉजिटिव जाएगा। स्पिरिचुअलिटी का भी सहारा सुबह सुबह ले सकते हैं, किसी मंदिर जा सकते हैं या जो भी आपका धर्म का केंद्र है वहाँ पर जा सकते हैं। हेल्थ के हिसाब से एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स तंग कर सकते हैं, स्लीप डिसऑर्डर्स तंग कर सकते हैं। लकी नंबर है वन, लकी कलर है पिंक, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी सिक्स परसेंट। अब चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक राशि की तरफ। आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है। आपका स्वभाव ही बहुत अच्छा रहेगा, हंसमुख रहेगा। कोई अच्छी खबर भी आ सकती है जिसका बहुत टाइम से वेट कर रहे थे। आज का दिन कुछ नया सीखने के लिए भी बहुत अच्छा है और वैसे भी वृश्चिक राशि वाले हमेशा कुछ नया सीखने के लिए बहुत क्यूरियस रहते हैं। कुछ नया सीखने को अगर आपको मिलता है तो बहुत अच्छा फील करेंगे। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं <clears throat> और स्पेशली जो किसी मौके का वेट कर रहे थे कि हाँ एक मौका मिल जाए जिससे मेरे करियर को, मेरी जॉब को एक नयापन मिल जाएगा, एक रीबर्थ काइंड ऑफ मिल जाएगा, उनको आज कोई बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। लेकिन उस अपॉर्चुनिटी को आपको ग्रैब करना पड़ेगा। अपने सेंसेस खुले रखें। जो लोग बिजनेस करते हैं आज का दिन बहुत अच्छा है, स्टेबल दिन रहेगा, बैलेंस्ड दिन रहेगा। वर्ग कुंडलियों में बहुत अच्छे योग बने हुए हैं, रुद्रामसा में, दशामसा में विष्णु योग है, लक्ष्मी योग है। आज के दिन का फायदा ज़रूर उठाइएगा। लव एंड रिलेशनशिप में चलते हैं, कुछ नयापन लाने की ज़रूरत है। जो लोग रिलेशनशिप में हैं, रुक सा गया है आपका रिलेशनशिप, स्टैग्नेट हो गया है। जब पानी एक जगह रुक जाता है तो उसमें काई जमने लग जाती है, वैसा ही हाल रिलेशनशिप में होता है। कुछ नयापन लाने की कोशिश करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। जो लोग शादीशुदा हैं, आपके स्वभाव में एक सीरियसनेस रहेगी, जिसके कारण आपके लाइफ पार्टनर आपसे थोड़ा बात करने से हिचकेंगे। बहुत कंट्रोलिंग भी हो सकते हैं आप कभी-कभी, इसके कारण भी कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है, हर तरफ से सपोर्ट मिलेगा, भाग्य साथ देगा। कुछ चीज़ें जो विपरीत जा रही थी वो भी आज आपके फेवर में आएंगी। अच्छा दिन है। हेल्थ के हिसाब से रात को अचानक से तबीयत बिगड़ सकती है। किसी ने आप पर तंत्र क्रिया करके रखी थी तो उसका बुरा प्रभाव पड़ सकता है। लकी नंबर है फोर, लकी कलर है व्हाइट, भाग्य प्रतिशत है 79%। चलते हैं सेजिटेरियस यानी कि धनु राशि की तरफ। आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है, क्योंकि हो सकता है पिछले कुछ दिनों से आपको ये लग रहा होगा कि आपका कोई बैकअप नहीं है, कोई आपकी चिंता नहीं करता, अगर आपके साथ कुछ बुरा हो गया तो कोई आपको प्रोटेक्ट नहीं करेगा। तो वो प्रोटेक्शन वाली फीलिंग आपको आज कोई दे सकता है, कोई अपना, जो ये आपको रियलाइज़ कराएगा कि हाँ भाई आपके साथ कुछ बुरा भी होता है तो चिंता मत करो, हम हैं। साथ ही में लीडरशिप क्वालिटीज़ दिखाने का आज मौका मिल सकता है, व्यक्तिगत ज़िंदगी में भी, प्रोफेशनल ज़िंदगी में भी। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, स्पेशली जिन्होंने अभी-अभी करियर स्टार्ट किया है या फिर जॉब चेंज करके नई कंपनी में आए हैं, चीज़ों को थोड़ा समझने की कोशिश कीजिए। आप सुन तो रहे हैं, पढ़ रहे हैं सब कुछ जो आपको डॉक्यूमेंट्स मिल रहे हैं, जो एसओपीज़ मिल रहे हैं, लेकिन उनको समझ नहीं रहे। आपको लग रहा है कि हाँ सब हो जाएगा, ये चीज़ आगे चल के भारी पड़ सकती है। जो लोग बिज़नेस करते हैं उनसे ये कहूँगा कि थोड़ा डिवोशन अपने बिज़नेस के प्रति बढ़ाइए। अभी शायद ये लग रहा होगा हाँ भाई इतना पैसा तो आ ही रहा है, यही चीज़ आगे चल के बहुत भारी पड़ सकती है। थोड़ा डिवोशन अपने बिजनेस के प्रति बढ़ाइए। <clears throat> लव एंड रिलेशनशिप पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनसे ये कहूँगा ज़्यादा कंट्रोलिंग मत बनिएगा। ज़्यादा ही अपने पार्टनर को कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे तो चीज़ें बहुत बिगड़ सकती हैं। जो लोग शादीशुदा हैं उनसे कहूँगा कि व्यंगात्मक बातें मत कीजिएगा, कटाक्ष मत या कटाक्ष के बाण मत मारिएगा अपने पार्टनर पर, लाइफ पार्टनर पर। वहाँ से डबल इंटेंसिटी के साथ वापस आएंगे और चीज़ें बिगड़ेंगी। स्टूडेंट्स अपने फ्यूचर को लेकर बहुत उत्साहित रहेंगे। कुछ होने वाला है फ्यूचर में जिसके कारण एक एक्साइटमेंट का लेवल बना रहेगा जो आपको बहुत पॉजिटिव रखेगा। हेल्थ के हिसाब से कुछ उल्टा सीधा खाना खाने के कारण हेल्थ अचानक से बिगड़ सकती है, इसका ध्यान देना है। लकी नंबर है वन, लकी कलर है ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत है 78%। अब चलते हैं कैप्रिकॉन यानी कि मकर राशि की तरफ। रिसेंटली व्यक्तिगत ज़िंदगी में, प्रोफेशनल लाइफ में कुछ प्रॉब्लम हुई थी, कुछ बुरा एक्सपीरियंस हुआ था और उससे उबर नहीं पा रहे, बहुत समय से उबर नहीं पा रहे थे, तो आज बहुत हद तक वो चीज़ भूल के आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे। इसी चीज़ के लिए किसी बड़े की सलाह लें, किसी ऐसे इंसान की सलाह लें जिसकी आप बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, तो बहुत मदद मिलेगी। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं उनसे भी यही कहूँगा कि कुछ बुरा एक्सपीरियंस रिसेंटली हुआ है, कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी हाथ से निकल गई है, कुछ लॉस हुआ है, तो उस चीज़ को भूलकर आगे बढ़ने की कोशिश करें। उस चीज़ ने आपको बहुत घेर लिया है, उसको भूलकर आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। जो लोग बिजनेस करते हैं आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है, भाग्य पूरा साथ देगा। कई बिगड़े हुए काम बन सकते हैं। कॉस्मेटिक इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ काम करते हैं, ज्वेलरी से जुड़ा कुछ काम करते हैं, बहुत अच्छा दिन है। लव एंड रिलेशनशिप की तरफ चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं आज अपने आप को थोड़ा अकेला पा सकते हैं। भले ही आपके पार्टनर आपके साथ फिजिकली आपके साथ हों, आपके पास ही बैठे हों, फिर भी ज़्यादा उनसे कनेक्ट नहीं कर पाएंगे इमोशनल लेवल पर। जो लोग शादीशुदा हैं, फिजिकल कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी दिख रही है। अपने पार्टनर को समझने की आज पूरी कोशिश करेंगे, लाइफ पार्टनर को समझने की पूरी कोशिश करेंगे। अच्छा दिन दिख रहा है आज शादीशुदा लोगों के लिए। स्टूडेंट्स के लिए भी आज का दिन अच्छा है। जो भी पढ़ते हैं उसको अंडरस्टैंडिंग के साथ पढ़ेंगे, उसको समझेंगे। ऐसा नहीं कि रटू तोते की तरह सब कुछ रट लिया। जो भी पढ़ेंगे उसको समझ के पढ़ेंगे। अच्छा दिन दिख रहा है आज का। बीपी की प्रॉब्लम काफ़ी तंग कर सकती है, रक्त विकार तंग कर सकते हैं। लकी नंबर है टू, लकी कलर है डार्क ब्लू, भाग्य प्रतिशत है 73%। चलते हैं एक्वेरियस यानी कि कुंभ राशि की तरफ। आज का दिन बहुत अच्छा है। डिटर्मिनेशन लेवल आपका बहुत हाई रहेगा। जो भी सोचेंगे करने की उसको एग्जीक्यूट करेंगे। बहुत अच्छा दिन दिख रहा है। अपनी बुद्धिमत्ता का भी बहुत अच्छा प्रयोग करेंगे लाइफ के हर एस्पेक्ट में। <clears throat> करियर में चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, आज ये कहूँगा कि एक्साइटमेंट में आकर, ओवर एक्साइटमेंट में आकर कुछ गड़बड़ कर सकते हैं, इसलिए थोड़ा स्लोली आगे बढ़ें। आज जो भी कार्य करें बहुत धैर्य के साथ करें तो अच्छा रहेगा। बिजनेस के लिए आज का दिन अच्छा नहीं दिख रहा, लॉसेस हो सकते हैं, खर्चे बढ़ सकते हैं, विश्वास घात हो सकता है, थोड़ा बच के रहें। <clears throat> लव एंड रिलेशनशिप पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनसे यही कहूँगा कि अपने शब्दों को तोल मोल कर प्रयोग करें और जितना शब्दों का कम प्रयोग करेंगे आज, जितना कम बोलेंगे उतना अच्छा रहेगा। जो लोग शादीशुदा हैं, आज का दिन बहुत अच्छा है। जैसा आपके पार्टनर चाहेंगे आप उस तरह से एडजस्ट कर लेंगे, वाद विवाद की स्थिति उत्पन्न नहीं होगी। आज का दिन अच्छा दिख रहा है। स्टूडेंट्स के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है। कोई बहुत अच्छी न्यूज़ आ सकती है जो आपको बहुत खुश कर देगी। हेल्थ के हिसाब से बीपी की प्रॉब्लम तंग कर सकती है, रात को तबीयत अचानक से बिगड़ सकती है, आप पर कोई तंत्र क्रिया हुई थी तो बुरा प्रभाव आज देखने को मिल सकता है। लकी नंबर है थ्री, लकी कलर है येलो, भाग्य प्रतिशत है 76%। अब चलते हैं पाइसेस यानी कि मीन राशि की तरफ। आज का दिन अच्छा दिख रहा है, कंसंट्रेशन लेवल आपका बहुत अच्छा रहेगा, फोकस अच्छा रहेगा। फिर भी कभी-कभी इच्छाओं का बहाव बहुत स्ट्रांग रहेगा, उसके कारण फोकस कुछ गलत जगहों पर भी जा सकता है। इसको थोड़ा कंट्रोल करेंगे तो दिन अच्छा जाएगा, वरना दिन वेस्ट भी हो सकता है। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन बहुत अच्छा नहीं दिख रहा। कुछ बुरी न्यूज़ करियर से रिलेटेड मिल सकती है। सुबह सुबह ही कुछ वाद विवाद भी हो सकते हैं। आपका शायद रिसेंटली जो परफॉर्मेंस है वो अच्छा नहीं है, अच्छा नहीं गया था, <clears throat> उसके कारण भी कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। बहुत अच्छा दिन नहीं दिख रहा आज का। जो लोग बिजनेस करते हैं लालच से बचें। कोई आपकी तरफ आ सकता है कि हाँ भाई पार्टनरशिप कर लेते हैं, बहुत लुभावनी डील आपको दे सकता है, या वैसे भी कोई बहुत लुभावनी डील आपके लिए आ सकती है। थोड़ा बच के रहें, आज कोई बड़ी डील साइन करने से दूर रहें। लव एंड रिलेशनशिप पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं, स्पेशली जिनका रिलेशनशिप कुछ समय पहले ही स्टार्ट हुआ है <clears throat> और वो अपने रिलेशनशिप में मैच्योरिटी का लेवल एक्सपेक्ट कर रहे थे कि भाई अब छः महीने हो गए, सात महीने हो गए, अब आपके पार्टनर, आप ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि आपके पार्टनर थोड़ा मैच्योरली बिहेव करें, तो उसकी शुरुआत आज से हो सकती है। थोड़ा आपके पार्टनर में मैच्योरिटी लेवल आएगा। शादीशुदा लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। मेंटल कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी, इमोशनल कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी, भाव व्यक्त कर पाएंगे एक दूसरे के साथ, इमोशंस मिलेंगे, रोमांटिक टाइम स्पेंड करेंगे, बहुत अच्छा दिन है।
स्टूडेंट्स के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है। आपका पूरा आउटलुक बहुत पॉजिटिव रहेगा। पॉजिटिव माइंड सेट के साथ जो भी करेंगे, पॉजिटिव माइंड सेट के साथ करेंगे, जो आपको ऑब्वियसली बहुत हेल्प करेगा। हेल्थ के हिसाब से आंखों से संबंधित रोग बहुत तंग कर सकते हैं। रिसेंटली अगर आंखों पे स्ट्रेन बढ़ रहा है तो थोड़ा ध्यान दें, थोड़ा कंप्यूटर से, लैपटॉप से, मोबाइल से समय अलग भी करने की कोशिश करें। पूरा दिन शायद आप इन्हीं चीज़ों पर व्यतीत कर रहे हैं, जिसके कारण आंखों में थोड़ा स्ट्रेन पड़ रहा है। लकी नंबर है चार, लकी कलर है डार्क ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है 78 परसेंट। 26 November 2021 शुक्रवार के लिए आपका उपाय यह है कि दुर्गा माता का ध्यान करते हुए तीन तिल के तेल के दिए जलाएं, दुर्गा माता को किसी भी मीठी वस्तु का भोग लगाएं और दुर्गा चालीसा का दो बार पाठ करें। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कोई पॉजिटिव कमेंट भी छोड़ सकते हैं। मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।